अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों को बहुत ही मज़ेदार से orange milk cake की रेसिपी सिखाने जा रही हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है। और आज मैं आपको बेकिंग करना सिखाऊंगी पतीले में, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि जिन लोगों के पास ओवन नहीं है वो किस तरह से बेकिंग कर सकते हैं। तो ये केक मैं आपको पतीले में बनाना सिखाऊंगी ताकि इसे हर कोई ट्राई कर सके। ये केक बहुत ही मज़ेदार बनता है, तो आप लोगों ने इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम पतीले को प्री हीट करने के लिए रख देंगे। पतीले में मैंने एक स्टैंड रख दिया, उसको हम कवर करके हाई फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए। इसके बाद हम आ जाते हैं केक की तरफ। तो केक के लिए हमें चाहिए दो अदद अंडे जो कि रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। इसके अंदर मैं ऐड करूँगी 50 ग्राम शुगर है, ये पिसी हुई चीनी है, वन थर्ड कप के बराबर है। ये ऐड कर देंगे और इसको हम बीट करना स्टार्ट करेंगे। इसको बीट इतना करना है कि ये वॉल्यूम में डबल हो जाए। तकरीबन आपको दो से तीन मिनट लगेंगे इसको बीट करने में। और अगर आपके पास ये बीटर नहीं है तो आप हैंड विक्स की मदद से कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसमें टाइम लग जाएगा, आपको तकरीबन सात से आठ मिनट लग जाते हैं। तो ये देखिए एग हमारे बीट हो चुके हैं। अब हमने बीटर हटा दिया है। इसके बाद हमें चाहिए होगा मैदा 50 ग्राम, ये आधे कप के बराबर है। आधे कप में से आपने वन टेबलस्पून माइनस कर देना है। बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून के बराबर, ये ऐड कर दिया है। इसको हम मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। स्पैचुला की मदद से आपने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और हल्के हाथ से मिक्स करिएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड से इसको मिक्स करेंगे तो इसके जो फॉर्म्स हमने बनाए हैं वो सारे बैठ जाएंगे, बैटर आपका ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए कह रही हूँ आपने हल्के हाथ से इसको मिक्स करना है। जब ये मिक्स हो जाएगा तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे orange essence half tea spoon के बराबर। और इसके बाद इसमें ऐड करूँगी कुकिंग ऑयल, तकरीबन है ये टू टेबल स्पून के बराबर। ये ऐड करेंगे और इसको भी हमने जल्दी से मिक्स कर लेना है। और इसको भी आपने हल्के हाथ से ही मिक्स करना है। बहुत तेज़ तेज़ स्पून नहीं चलाते इस तरह के बैटर में। जो एग वाइट हम बीट करके बनाते हैं, मतलब एग्स को बीट करके बनाते हैं, उसके अंदर बहुत तेज़ी से स्पीड से हाथ नहीं चलाते। बैटर हमारा रेडी हो गया है। इधर मैंने ले लिया है पैन, सिक्स इंच का पैन है ये, और इसको मैंने लाइन इन कर दिया था, ग्रीस नहीं किया है, उसकी ज़रूरत नहीं है। सारा बैटर हम इसी के अंदर डाल देंगे और इसको लेवल कर लेंगे एक बार। लेवल करने के बाद हम इसको रखेंगे बेक करने के लिए। ये पतीले में बेक होगा तकरीबन 20 टू 25 मिनट्स में। और अगर आपने इसको ओवन में बेक करना है तो 180 डिग्री पे आप बेक करेंगे इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट तक। ठीक है, इसको अब मैं कवर करके रख दूंगी। लो मीडियम फ्लेम पे आपने इसको बेक करना है तो ये बहुत अच्छे से तैयार हो जाता है 20 से 25 मिनट में।
तो ये देखिए 25 मिनट हो गए हैं, हम अपना केक चेक कर लेते हैं। और आपने जब केक को बेक करना है पतीले में तो बार बार आपने इसका ढकना नहीं हटाना है, तकरीबन इसको 15 मिनट के बाद ही आप चेक करिएगा कि ये हो गया है कि नहीं हो गया। तो देखिए मैंने एक वुडन स्टिक से इसको चेक कर लिया है, ये बिल्कुल बेक हो गया, ऊपर भी हल्का सा कलर आ गया है। अब इसको हम निकालेंगे और इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे, काउंटर पर ही छोड़ दीजिएगा ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। इसके बाद आ जाते हैं हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ और इसके लिए हमें चाहिए होगा, एक मैंने पैन ले लिया है, इसके अंदर हम ऐड करेंगे दो कप के बराबर orange जूस। अच्छा, ये जो जूस मैंने लिया है ये टेट्रा पैक का है, आप लोग चाहें तो फ्रेश orange का जूस भी ले सकते हैं। इसके साथ मैं ऐड कर दूँगी आधा कप चीनी और चीनी ऐड करने के बाद हम इसको पकने के लिए रख देंगे लो मीडियम फ्लेम पे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए, ताकि क्वांटिटी में हाफ हो जाए। इसका हमें बेसिकली ग्लेज़ बनाना है, orange का ग्लेज़ बना रहे हैं। इतने ही पक रहा है, इतने में हम तैयार कर लेते हैं इसका मिल्क। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा आधा कप मिल्क लिया है मैंने, जो नॉर्मल मिल्क होता है, और इसके अंदर हम ऐड कर देंगे कंडेंस मिल्क है हमारे पास आधा कप के बराबर, ये भी हम इसी के अंदर ऐड कर देंगे। ये ऐड करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे क्रीम। तो इधर मैंने क्रीम ली है आधा कप के बराबर और ये टेट्रा पैक की क्रीम है। आप लोग चाहें तो व्हिपिंग क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से, इसके अंदर कोई लम्स नहीं रहने चाहिए, आपने अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा मिल्क वाला मिक्सचर जो है वो रेडी हो जाएगा। तो देखिए ये रेडी हो गया है, ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। केक हमारा ठंडा हो गया था, इसको हम मोल्ड में से निकाल लेते हैं। तो दो तरफ से हम इसको लूज़ कर लेंगे और हमने बटर पेपर लगाया था तो ये आसानी से निकल जाता है इस तरह से। और देखिए पतीले में भी कितना अच्छा केक बन के तैयार हुआ है। तो हम बटर पेपर को रिमूव कर देंगे और बहुत आराम से ये रिमूव हो जाता है। गरम गरम जब केक होता है तब कभी भी आप बटर पेपर नहीं हटाया करें, जब बिल्कुल ठंडा हो जाए अच्छे से तभी हटाया करें। तो देखें कितना सॉफ्ट स्पंज बन के तैयार हुआ है पतीले के अंदर। और अब हम क्या करेंगे, हम हमें जिस डिश के अंदर असेंबल करना है इसको उसी के अंदर हम इसको रख देंगे। तो पहले से मैंने डिश को मेजर कर लिया था, उसी के हिसाब से मैंने केक बनाया है। और अगर आपके पास इस तरह की कोई डिश ना हो तो आप लोग जो केक का मोल्ड होता है उसके अंदर भी बना सकते हैं इसको। तो इसको हम एक टूथपिक की मदद से या फिर वुडन स्टिक की मदद से इसको प्रिक कर लिया पूरा अच्छी तरीके से। और उसके बाद ये जो हमने मिल्क का जो मिक्सचर बनाया था ये सारा हम इसी के ऊपर पोर कर देंगे। तो ये देखिए जो सारा मिल्क है हम इसी के ऊपर पोर कर देंगे सारा। इससे क्या होगा, केक जो है बहुत अच्छे से मॉइस्ट हो जाएगा और जितना भी ये मिक्सचर है वो सारा अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इसको आपको छोड़ना होगा थोड़ी देर के लिए, तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए आप इसको काउंटर पे ही छोड़ दीजिएगा ताकि जितना भी मिल्क है ना ये केक के अंदर चला जाए। और आपने बस इसको काउंटर पे छोड़ दीजिएगा चारों तरफ फैला के अच्छी तरीके से। अब मैं इसको काउंटर पे ही छोड़ दूँगी। अब हम orange ग्लेज़ को चेक कर लेते हैं। तो ये पक रहा है, अभी हाफ़ हो गया है क्वांटिटी में, लेकिन अभी भी ये थोड़ा सा पतला है, थोड़ा सा और पकाना है इसको। पकते हुए तकरीबन पंद्रह मिनट हो गए हैं और मैं इसको मज़ीद पाँच मिनट और पकाऊंगी ताकि थोड़ा सा थिक हो जाए।
तो ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, इसको मैंने मज़ीद पाँच मिनट और पकाया। टोटल टाइमिंग है इसकी कुकिंग ट्वेंटी मिनट्स और लो मीडियम फ्लेम पे आपने इसको कुक करना है। अब मैं फ्लेम ऑफ़ कर दूंगी और इसको ठंडा करने के लिए छोड़ दूंगी। तो ये थोड़ा सा थिक हो गया है, ठंडा होने के बाद ये और मज़ीद थिक हो जाएगा। तो ये बहुत मज़ेदार सा ग्लेज़ बनता है। तो ये देखिए ग्लेज़ हमारा ठंडा हो गया है और आपको दिख रहा होगा कितना थिक हो गया है ये ग्लेज़। तो ये इतना ही थिक होना चाहिए ठंडा होने के बाद ये, और ये अभी बिल्कुल ठंडा हो गया है, बिल्कुल भी गर्म नहीं है। अच्छा, केक हम चेक कर लेते हैं। केक देखें सारा जो मिक्सचर था उसने अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया है, सारा सोक कर लिया अपने अंदर। इधर हमें चाहिए होगी व्हिपिंग क्रीम आधा कप। तो आधा कप मैंने व्हिपिंग क्रीम ली थी और उसको मैंने व्हिप्ड कर लिया था। तो इसके बाद हमें क्या करना है, एक लेयर हमें लगानी है व्हिपिंग क्रीम की इसके ऊपर। तो बस क्रीम हमने इसके ऊपर ऐड कर दी, इसको हम फैला लेंगे पैलेट नाइफ़ की मदद से और बिल्कुल स्मूथ कर लीजिएगा ऊपर से। ये देखिए इस तरह से हम पूरा स्मूथ कर लेंगे। और उसके बाद ये जो ग्लेज़ हमने बनाया था ये सारा हम इसी के ऊपर ऐड कर देंगे। इससे इस केक का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आपने ये ग्लेज़ बना के ज़रूर ऐड करना है इसके ऊपर। तो ये देखिए सारा मैं ग्लेज़ इसी के ऊपर ऐड कर दूँगी और इसको हम साइडों पे से फैला लेंगे थोड़ा सा हल्के हाथ से। तो देखिए इसको मैंने फैला लिया है। अब मैंने एक पाइपिंग बैग में थोड़ी सी क्रीम ले ली है और उससे मैं इस तरह से लाइंस बना लूँगी। अच्छा, इसकी डेकोरेशन आपकी अपनी मर्ज़ी, आप जैसे भी करना चाहें कर सकते हैं। मैं इधर ये लाइंस बना रही हूँ, बहुत सिंपल सी डेकोरेशन करूँगी इसकी मैं। लाइंस बनाने के बाद किसी भी वुडन स्टिक से आप इस तरह से अपोजिट डायरेक्शन में लाइंस बना देंगे तो ये इस तरह से डिज़ाइन बन जाता है जो कि बहुत खूबसूरत लगता है। ये वाला डिज़ाइन हम लोग केक्स वगैरह पे भी बनाते हैं, उस पर भी बहुत प्यारा लगता है। तो बस ये बहुत सिंपल सी डेकोरेशन है। उसके बाद इसके सेंटर में से हमने दोबारा से इस तरह से लाइंस बना देनी है तो एक पेटल का शेप बन जाता है। अपोजिट डायरेक्शन में बना रहे हैं हम ये। तो ये देखिए बहुत सिंपल सा है ये, हर कोई बना सकता है इसको। तो इस तरह से हमने लाइंस बना देनी है। उसके बाद सेंटर में मैंने एक ड्रॉप लगा देना है क्रीम से। उसके बाद इसके टॉप पे हम रख देंगे एक अदद चेरी और इसको हम ठंडा करने के लिए रख देंगे फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए। तो ये केक हमारा ठंडा होकर आ गया है और आपको इसका डिज़ाइन थोड़ा सा डिसबैलेंस लग रहा होगा क्योंकि हमारी जो ये डिश थी फ्रिज में रखने के बाद डिसबैलेंस हो गई थी, किसी से हो गई होगी, तो इसका सिरप थोड़ा सा नीचे गिर गया था, तो इस वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है। तो खैर इसको हम कट कर लेंगे नाइफ़ से, उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। आप इसको ठंडा हो जाए जब भी सर्व कीजिएगा, बहुत मज़ेदार बनता है, बहुत मज़ेदार बना था ये। तो देखिए इसको निकाल लेंगे हम आसानी से।
और orange का सीज़न है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जिन लोगों को ऑरेंजेस पसंद हैं उनको तो ये बहुत अच्छी लगेगी रेसिपी। इसको आप डिनर्स वगैरह पे भी बना सकते हैं, पार्टीज़ वगैरह भी बना के सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए मज़ेदार सा मिल्क केक हमारा रेडी है। आप लोगों ने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है। बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको ये रेसिपी। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।